Good morning SGTB student. I am Mandeep, your pol science teacher from Shri Guru Tegh Bahadur Senior Secondary School NS9 Ding Road Sirsa. Dear student, today we are going to start next topic. बेटे जो हमारा चुनाव और प्रतिनिधित्व लेसन चल रहा है आज हम इसकी करेंगे जो इसमें कार्टून्स आते हैं कार्टून से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। और बेटे ये इसमें आपके दिखा रखा है कार्टून कि इस कार्टून में क्या है भीम का जो कांग्रेस के आगे विपक्ष एक बौने के रूप में दिखाया गया है। ये पर्सन है भीम का जो एक बौने व्यक्ति के रूप में दिखाया गया है। क्या ये हमारे निर्वाचन प्रणाली का परिणाम था? अब देखो इसमें ना कि लोकतंत्र, सबसे पहले मैं तो लोकतंत्र क्या होता है। अब लोकतंत्र में मैंने बताया था कि इसमें क्या होता है कि जो हम, हमारे, हम जनता को क्या अधिकार होता है कि क्या करती है वो अपना मतलब कोई भी व्यक्ति चुन सकती है, हमें वोट देने का अधिकार है। अब जैसे प्रत्यक्ष लोकतंत्र या अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में आपको मैंने बताया था कि जब मतदाता समय अपने प्रतिनिधि चुने और वह प्रतिनिधि संसद या व्यवस्थापिका में क्या अपना पद ग्रहण करते हैं तो उसे क्या प्रत्यक्ष लोकतंत्र प्रत्यक्ष चुनाव कहा जाता है। और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में जनता के प्रतिनिधि संसद या विधानमंडल के सदस्यों का चुनाव करते हैं। और संसद के जो निम्न सदन का चुनाव प्राय प्रत्यक्ष प्रणाली द्वारा होता है और जबकि ऊपर की सदन के सदस्यों का चुनाव अप्रत्यक्ष प्रणाली द्वारा होता है। कि लोकतंत्र में क्या हम सभी को राइट होता है कि हमने अपना प्रतिनिधि चुनना चुनना होता है। तो अब इसमें लोकतंत्र लोकतंत्र होता है सत्ताधारी दल या विरोधी दल, कि जो जो व्यक्ति सत्ता में होता है और जो विरोधी होता है, जो उसके अपोजिट होते हैं। यदि सदन में लगभग पचानवे प्रतिशत स्थान या उससे ज़्यादा सत्ताधारी के पास है तथा विरोधी दल का आकार नाम मात्र का है, क्या बहुत ही छोटा होता है या पाँच प्रतिशत। अब पचानवे प्रतिशत है वो सत्ताधारी दल के हाथ में सीटें और जो पाँच है वो है वो बिल्कुल नाम मात्र की होती हैं। तो विरोधी दल की आवाज़ क्या सत्ताधारी नहीं सुनेगा। अब जो विरोधी दल है, मान लो कि उसके पास 95 परसेंट सीट्स हैं, तो जो विरोधी दल है उसकी बातों के ऊपर जो सत्ता में व्यक्ति है वो उसकी बातों के ऊपर नहीं, उसको सुनेगा नहीं, उसके ऊपर गौर नहीं करेगा अतः वह सबलतापूर्वक विरोध नहीं करेगा। लोकतंत्र सत्ताधारी की मनमानी का उपकरण बन जाएगा। एक सबसे स्वस्थ लोकतंत्र के लिए ऐसा नहीं होना चाहिए, ये अच्छा नहीं है। कहते हैं कि लोकतंत्र में क्या होता है, सभी व्यक्तियों को राइट है, क्या है अपनी बात कहने का। तो कहते हैं जो भी व्यक्ति सत्ता में होता है उसको क्या विरोधी पार्टी का इतना मतलब उनका उसके ऊपर ज़्यादा क्या हावी नहीं होना चाहिए। तो ये देखा कि किस प्रकार से हमारा लोकतंत्र है और लोकतंत्र कितने मतलब कि लोकतंत्र में क्या है, जैसे कि नागरिक प्रत्यक्ष रूप से क्या शासन के कार्यों में क्या भाग ले सकती हैं। और तभी इसको क्या है कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र को क्या है पूर्ण रूप से लागू करना आधुनिक राज्यों में क्या संभव नहीं है। अब नेक्स्ट कार्टून दे रखा है, ये आपको एक एलिफेंट का पिक्चर दे रखी है।
अब इसमें है कि सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को हाथी के रूप में दिखाया गया है। क्या ये संभालने योग्य नहीं है? या यह कहानी की तरह है जिसमें कई अंधे हाथी के अंधे हाथी के अलग अलग अंगों के आधार पर उसे बताने की कोशिश करती हैं। अब देखो कि निस्संदेह के बहुत ही व्यापक तथा विशाल आकार का वयस्क मताधिकार की व्यवस्था करना आसान नहीं होता है, लेकिन भारत के चुनाव आयोग की तरह से विभिन्न चरणों में आयोजित किया जा सकता है। पिछले कुछ वर्षों से दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के चुनावों को भारतीय चुनाव आयोग बहुत ही ईमानदारी, निष्पक्षता से प्रबंध कर रहा है। ये वस्तुतः उसी कहानी की भांति जो पूरे हाथी का वर्णन उसके हिस्सों से ही वर्णित करता है। कहते कि हमारा जो चुनाव आयोग है, कहते कि हमारे चुनाव प्रणाली जो आयोग है उसने चुनाव प्रणाली में बहुत ही क्या सुधार किए हैं। पहले क्या होता था कि हमारे जो वोट देने का अधिकार 21 वर्ष की एज थी, लेकिन बाद में क्या कर दिया, उसको 18 कर दिया गया। चुनाव आयोग ने काफ़ी क्या उसमें चेंजेस किए हैं। तो कहते हैं कि इस प्रकार से क्या है, जो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का मीनिंग है कि प्रत्येक व्यक्ति को क्या वोट देने का अधिकार है, कि जैसे उसकी एज अठारह साल की होती है क्या वो व्यक्ति क्या वोट दे सकता है। अब नेक्स्ट कार्टून में देखिए हैं कि इसमें नेताजी चुनाव आयोग से डर गए हैं। वे कह रहे हैं कि हमें निष्पक्ष और स्वतंत्र चुनाव की चुनौती झेलनी है। नेता चुनाव आयोग से डरते क्यों हैं, क्या ये स्थिति लोकतंत्र के लिए अच्छी है? कहते हैं कि इसमें क्या होता है, कई नेता कैमरे के सामने आने से डरते हैं। आज मीडिया एक प्रबल तथा लाभकारी लोकतांत्रिक स्तंभ है। नामांकन होने के बाद ही प्रत्याशी को कैमरे के सामने आना पड़ेगा। नए जमाने का ये तकाजा है। प्रत्याशी को अपनी नीति, भावी कार्यक्रम तथा प्राथमिकता बनानी होगी ताकि लोग उसे चुनने वाले हैं वे उनके बारे में जानकारी प्राप्त कर सके। कहते जो भी व्यक्ति क्या कोई भी नेता इलेक्शन में खड़ा होता है तो उसको क्या है, अपने चुनाव प्रचार करने के लिए क्या है, लोगों के सामने आना पड़ेगा। क्योंकि आज क्या है, मॉडर्न टेक्निक्स है, मीडिया का युग है। तो कहते हैं कि उस व्यक्ति को क्या है, कैमरे के सामने आना भी पड़ेगा और अपनी पार्टी की नीतियों के बारे में उसको बताना भी पड़ेगा। तो कहते हैं कि आज क्या है, उसको उसने जो मान लो इलेक्शन में खड़े होने के बाद कोई व्यक्ति उसकी जो उसके जो कार्यक्रम है उसके लिए उसको सभाएँ भी करनी पड़ेगी, मीडिया के सामने इंटरव्यू भी देनी पड़ेगी। कहते हैं ये सारी चीज़ें क्या है आजकल के टाइम में क्या बहुत ज़रूरी है, ताकि ताकि लोगों को पता चल सके कि कौन सा व्यक्ति इलेक्शन में खड़ा है और वो उसकी उसके कार्यक्रम क्या है, वो आने वाले टाइम में, में जनता के लिए क्या करेगा। तभी लोग क्या करते हैं, अपनी राय बनाते हैं कि हमने किस व्यक्ति को वोट देने हैं। तो कहते हैं कि इस प्रकार जो भी व्यक्ति है, जो भी नेता खड़ा है वो चुनावी, तो उसे क्या चुनाव आयोग से डरने की ज़रूरत नहीं है। उसे क्या है, अपने मतलब चुनाव को प्रचार करने के लिए क्या है, लोगों के सामने क्या उसको आना ही पड़ेगा। तभी क्या हो सकता है, तभी हमारा जो चुनाव है स्वतंत्र तथा निष्पक्ष होगा। अगर वो अपनी नीतियों को, कार्यक्रमों को क्या है लोगों के सामने आकर बताएगा तो उसे किसी भी प्रकार के डरने की ज़रूरत नहीं है। तो कहते हैं कि हमें अपना स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए नई आचार संहिता, सही और स्वच्छ मतदान तथा कड़े अनुशासन जैसे निर्देश, दिशा निर्देश भी क्या जारी करने होते हैं। तो आज के लिए बेटे आपका ये रहेगा। थैंक्स बेटे, हैव ए नाइस डे.